हिटलर दीदी, कुमकुम भाग्य और देवों के देव महादेव जैसे टीवी शोज से घर घर में मशहूर हुई एक्ट्रेस डॉली सोहा ने लंबे समय से कैंसर से जूझने के बाद दुनिया को अलविदा कह दिया है। डॉली सोहा के परिवार ने उनके निधन की जानकारी शेयर की। एक्ट्रेस के परिवार ने कुछ घंटों के अंतराल पर ही अपनी दो बेटियों को खो दिया। टीवी अभिनेत्री डॉली सोहा के परिवार के लिए ये बेहद दुखद घड़ी है। एक्ट्रेस के निधन की जानकारी खुद उनके परिवार ने एक न्यूज पोर्टल के साथ शेयर की है। डॉली सोहा के परिवार ने अपनी बेटी के निधन की जानकारी शेयर करते हुए बयान जारी किया है। उन्होंने लिखा, हमारी बेटी डॉली का आज सुबह निधन हो गया है। हम उनके अचानक यूं चले जाने से पूरी तरह से सदमे में हैं। आज दिन में उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। आपको बता दें कि कलश देवों के देव महादेव जैसे सोच करने वाली एक्ट्रेस डॉली सोहा पिछले काफ़ी समय से सर्वाइकल कैंसर से जूझ रही थी। मुंबई के एक अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था। उनका परिवार पहली बेटी अमनदीप सोहा के निधन से अभी उबर नहीं पाया था कि अचानक उनकी दूसरी बेटी के चले जाने से उनके परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट गया है। डॉली सोहा के भाई ने बताया कि एक दिन पहले ही एक्ट्रेस की छोटी बहन अमनदीप सोहा का निधन हो गया था। उन्होंने कहा, ये सच है कि अमनदीप नहीं रहीं, उनके शरीर ने उनका साथ छोड़ दिया है, उन्हें पीलिया था। आपको बता दें कि डॉली की तरह उनकी छोटी बहन भी एक्ट्रेस थी। डॉली सोहा के करियर की बात करें तो उन्होंने साल 2000 में सीरियल कलश से अपनी करियर की शुरुआत की थी, जिसके बाद उन्होंने कमाल, कुसुम, भाभी, तुझ संग प्रीत लगाई सजना, हिटलर दीदी, देवों के देव महादेव जैसे शोज में काम कर चुकी हैं। उनका लास्ट शो झनक था, जिसमें उन्होंने सृष्टि विनायक मुखर्जी का किरदार अदा किया था। डॉली ने ये शो अपने कैंसर के इलाज की वजह से कुछ समय पहले छोड़ दिया था। ABV टीम की तरफ से डॉली सोहा को भावपूर्ण श्रद्धांजलि। टीवी और बॉलीवुड के तमाम अपडेट के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।